नमस्कार, मैं RenuMishra अपने चैनल में आपका स्वागत करती हूँ। आज मैं बना रही हूँ ट्रैवल बैग, एकदम नए डिज़ाइन का। बहुत ही बड़ा और बहुत ही खूबसूरत ट्रैवल बैग बना है ये। आप इसे किसी भी फैब्रिक से बना सकते हैं, लेकिन सबसे बढ़िया होता है जो sofa cover बनाने के लिए जो कपड़ा आता है या फिर वेलवेट का कपड़ा, उससे ये ट्रैवल बैग बहुत ही सुंदर बनता है। जैसा कि वीडियो में देख सकते हैं कि इसकी लंबाई और चौड़ाई काफ़ी ज़्यादा है, जिससे कि इसमें बहुत स्पेस है। सामने एक तरफ ये दो पॉकेट हैं, एक ये गोल सा पॉकेट और एक ये छोटा पॉकेट। तो ये दो सामने के पॉकेट हो गए। इसके अलावा बैग के अंदर भी दो साइड पॉकेट हैं और देखिए बैग के अंदर काफ़ी जगह है और ये साइड में ये दो पॉकेट मैंने रखा है। तो आइए शुरू करें बनाना अपना ये बड़ा सा और सुंदर सा ट्रैवल बैग। सभी पीसेस को मैंने पहले से ही क्विल्ट करके रखा हुआ है। सबसे पहले ये मेन फैब्रिक है, फिर बीच में ये देखिए हाफ इंच मोटा फोम है और पीछे अस्तर। अस्तर के लिए आप कोई सा भी पुराना कपड़ा इस्तेमाल कर सकते हैं, जैसे शर्ट, पैंट या फिर सूट वगैरह के कपड़े। इसका मेज़रमेंट देख लेते हैं। लंबाई 19 इंच है और इसकी चौड़ाई है 14 इंच, 19 बाई 14 के इस तरह के दो पीस हमें रेडी करना है। तो ये देखिए दो पीस एकदम बराबर है 19 बाई 14 का। अब सबसे पहले हम बेल्ट को लगा लेते हैं इन दोनों पीस में। तो ये देखिए ये बेल्ट लिया है मैंने 52 इंच लंबा, लंबाई इसकी 52 इंच है। आप चाहें तो थोड़ा छोटा बड़ा भी बेल्ट को रख सकते हैं। 52 इंच के दो बेल्ट हमें लेने हैं। अब ये साइड से 5 इंच पे हमें मार्क करना है। दोनों तरफ से हम 5 इंच पे ये मार्क करेंगे और ऊपर की तरफ से 3 इंच पे हमें ये मार्क करना है। तो ये देखिए ये साइड से 5 और ऊपर से 3 इंच पे मार्क मैंने कर लिया है। अब यहीं तक हमें बेल्ट को लगाना है। तो ये देखिए ये बेल्ट है ना, इसको इस तरह से सीधा करके हमें रखना है और दोनों साइड बराबर रखते हुए लगा लेना, सील लेना है। अब इस तरह से रखते हुए सेम ऐसे ही दूसरे पीस में भी हमें निशान लगा लेना है और इसमें भी हम बेल्ट को लगा लेंगे। ऊपर से इसमें भी 3 इंच पे निशान लगा लें। यहीं तक हमें बेल्ट को सिलना है। तो इस तरह से दोनों पीस में हम बेल्ट को सिल लेंगे। अब इसी तरह से ये दूसरे साइड भी बेल्ट को हम सिलेंगे।
तो ये देखिए दोनों पीस में ये बेल्ट मैंने लगा लिया है, बेल्ट लग गया है। अब हम कोई भी एक पीस लेंगे जिसमें कि हमें पॉकेट लगाना है सामने की तरफ। तो पहले हम ये एक पॉकेट लगा लेते हैं, इसका मेज़रमेंट देख लेते हैं। तो लंबाई इसकी टेन इंच है और चौड़ाई नाइन इंच है। नाइन बाई टेन का ये एक पीस हमें लेना है। अब सबसे पहले ये जो टेन इंच वाला साइड है ना, उसमें हम ये ऊपर से दो इंच पे निशान लगाएंगे। अब जहाँ पर हमने निशान लगाया है वहाँ से कट करेंगे। यहीं पर हमें जिप को लगाना है। तो इस तरह से पहले कपड़े को सीधा और जिप को उल्टा रख के हमें सिल लेना है। अब ये देखिए जिप को सीधा करके ऊपर से प्रेस स्टिच करेंगे। अब ये जो दूसरा पीस हमने कट किया था उसको इसमें सिलेंगे दूसरी साइड जिप के। अब ऊपर से इसमें प्रेस स्टिच करेंगे। अब ये एक पॉकेट हमारा ये जिप लग गया है। अब ये ऊपर इसको पॉकेट के हमें लगाना है, तो इस तरह के दो पीस हमें तैयार करना है। लंबाई फाइव इंच, चौड़ाई three inch, three by five के ये दो पीस हमें लेने हैं। अब देखिए बीच में हम इसमें मार्क करेंगे। ये टू एंड हाफ इंच पे मैंने मार्क कर लिया है। अब इसको साइड से हल्का सा राउंड शेप देंगे जिससे कि हमें इसको सिलने में आसानी रहे। ऊपर की तरफ से ये देखिए राउंड शेप दे देना है। इसी तरह से दूसरा पीस भी हम इसमें राउंड शेप देंगे दूसरे पीस में। तो ये देखिए ये रेडी हो गया है। अब जो हमने बीच में मार्क किया है उसको और ये जो पॉकेट है ना इसमें भी हम मार्क कर लेंगे। और ये जो मार्क है इसको और ये पॉकेट में जो मार्क है इन दोनों को मिलाते हुए हमें सिलना है, बराबर रखते हुए एक साइड से दूसरे साइड तक हम सिल लेंगे इस तरह। चाहे तो आप बीच में इस तरह से पिन लगा लें ताकि दोनों साइड से ये बराबर रहे। अब ये एक साइड सिल गया, बिल्कुल इसी तरह से नीचे की तरफ भी हम इसको सिलेंगे। एक साइड से शुरू करते हुए दूसरे साइड तक हमें इसे सिल लेना है।
अब ये देखिए ये सिल गया है। अब साइड में हमें इसमें चाहे तो आप लेस लगा लें या फिर फोल्ड करके किनारा सिल लें। तो मैं इसमें ये लेस लगा रही हूँ। मेरे पास ये साड़ी का पुराना लेस पड़ा हुआ है, चौड़ाई जिसकी कि दो इंच है। अब देखिए इसको हमें इस तरह से रखते हुए एक किनारे से शुरू करते हुए ये पूरे पॉकेट में सिल लेना है। तो ये एक साइड सिल लिया है। अब देखिए उल्टा साइड से हमने सिला था, अब इसको सीधी तरफ इस तरह से करते हुए और ये फोल्ड करके हम इसको सिल लेंगे। बिल्कुल बराबर रखते हुए इसको हमें सिल लेना है। तो ये लेस भी लग गया है। अब ये पॉकेट को हमें बैग में अटैच करना है। तो ये देखिए इस तरह से हम रखेंगे और ऊपर और नीचे की साइड से ये देखिए इस तरह से बराबर रखते हुए हमें सिलना है। साइड से ये दो इंच पे आप इस तरह से मार्क कर लें और नीचे से भी ये दो इंच पे हमें मार्क कर लेना है। अब उसके बाद इसके ऊपर हम रखते हुए इसको सिल लेंगे। अब इस तरह से चारों तरफ हमें इसे सिल लेना है। अब ये एक पॉकेट हमारा लग गया है। अब दूसरा पॉकेट हम रेडी करेंगे, इसमें लगाएंगे। ये दूसरा पीस मैंने थोड़ा सा छोटा लिया है, दूसरा पॉकेट। इसकी जो लंबाई है वो है एट इंच और इसकी चौड़ाई है सिक्स एंड हाफ इंच। अब ऊपर की तरफ से देखिए ये टू इंच ये पे मार्क करना है। अब यहाँ से कट करके यहाँ पर हमें जिप को लगाना है। तो जैसे हमने पहले वाले पॉकेट में जिप लगाया था ना, वैसे ही इसमें भी लगाना है। तो देखिए कपड़े को सीधा रख के जिप को उल्टा रख के सिलना है। उसके बाद इसको पलट के ऊपर से प्रेस स्टिच करना है और उसके बाद जो दूसरा भाग हमने कट किया था उसको इसमें मिला के सिल लेना है, जिप में मिला के।
अब इसमें भी हम वैसे ही लेस लगा लेंगे जैसे कि हमने पहले वाले पॉकेट में लगाया था। अब इसको पलट के हम सीधा करके मोड़ के सी लेंगे। तो ये इसमें भी ये लेस पूरा लग गया है। अब इसे हमें बैग में ये देखिए जो पहला पॉकेट हमने लगाया था उसके बगल में हमें सिलना है। नीचे से ये बराबर रखते हुए मैं इसको सिल रही हूँ। साइड से दो इंच लगभग मैंने छोड़ दिया है। तो ये दूसरा पॉकेट भी अब लग गया है। ये देखिए ये दोनों बेल्ट और ये पॉकेट तो लग गया है। अब इसे हम साइड में रखते हैं। अब दो एक और पीस हम लेते हैं। इसको भी दोनों को मैंने रेडी करके रखा हुआ है, क्विल्ट करके रखा हुआ है। ये दोनों पीस बिल्कुल बराबर हैं, जिसकी लंबाई 19 इंच है और चौड़ाई 12 इंच रखनी है हमें। तो ये 19 बाई 12 के ये दो पीस हमें रेडी कर लेना है, जो कि बैग में ऊपर की तरफ और नीचे की तरफ लगेगा। तो ये जिधर से 12 इंच है वहाँ से देखिए हाफ पे हमें मार्क करना है, 6 इंच पे यानी कि, और यहाँ से हम कट करेंगे, यहीं पर हमें जिप को लगाना है। ये हम बैग के ऊपर लगाएंगे। तो जैसे कि हमने दोनों पॉकेट में जिप को लगाया था वैसे ही इसमें भी जिप को सिल लेना है। अब जो दूसरा पीस हमने कट किया था इसमें उसको दूसरी जिप के दूसरी साइड में सिलेंगे।
और इसमें मैंने ये दो जिप लगा, दो रनर लगाया है इसमें ऊपर की तरफ। अब देखिए ये चौथा पीस हम लेंगे और इसमें हम पहले ये जो दो पीस हमने रेडी किया बेल्ट लगा हुआ है इसको एक किनारे दूसरे किनारे तक हम सिल लेंगे। ये तीन पीस को पहले हम एक साथ सिलाई करेंगे। तो ये एक पीस जुड़ गया है। अब ये दूसरा पीस हम इसमें देखिए इस तरह से सिल लेंगे। अब ये देखिए ये तीन पीस हमने ज्वाइन कर लिया है। अब ये जो जिप हमने लगाया है ऊपर की तरफ जो रहेगा उसको देखिए इस तरह से सिल लेना है रखते हुए, फिर ये दूसरी साइड मिलाते हुए सिलना है। तो इसका शेप कुछ इस तरह से आ जाएगा। अब ये दूसरी साइड भी हम इसको सिल लेते हैं। अब ये चारों पीस हमने सिल लिया है। अब केवल बचा है साइड का ज्वाइंट करना। तो ये दोनों साइड के लिए हमें दो पीस रेडी करना है। तो देखिए इसकी लंबाई चौड़ाई चाहे तो आप नाप के रेडी करें। ये देखिए मैंने ये पहले से रेडी करके रखा है। तो जो हमारे बैग की लंबाई है वो 14 इंच है, तो इसकी भी लंबाई हमें 14 इंच रखनी है और चौड़ाई 12 इंच है, तो इसकी चौड़ाई भी हमें 12 इंच रखनी है। 12 बाई 14 के दो पीस साइड पीस हमें रेडी करना है। अब ये जो 14 इंच वाला हिस्सा ये इस तरह से रहेगा। चाहे तो आप इसमें ये अंदर की तरफ पॉकेट लगा सकते हैं, बिल्कुल ऑप्शनल है, लेकिन लगा लेंगे तो सही रहता है। कुछ छोटे मोटे आइटम आप इसमें रख सकते हैं। तो इसको देखिए ऊपर की तरफ से हम इस तरह से फोल्ड करके सिलेंगे और बाकी के तीन साइड से इसमें पॉकेट में अटैच करके सिलेंगे। इसकी जो चौड़ाई है वो टेन इंच है, लंबाई उतनी ही है ट्वेल्व इंच। अब देखिए इस तरह से ये तीन साइड से हमें सिल लेना है।
अब बिल्कुल इसी तरह से दूसरे साइड जो है उसमें भी हमें पॉकेट को सिल लेना है। जो भी एक्स्ट्रा कपड़ा है उसको हम काट के बराबर कर लेंगे। तो ये देखिए, ये दोनों साइड पीस मैंने रेडी कर लिया है, दोनों में ये पॉकेट मैंने लगा लिया है। अब इसे हमें बैग में दोनों साइड में अटैच करना है, सिलना है। तो ये देखिए जो बैग है उसको हम लेंगे और उसमें चाहे तो आप पहले जो अगर आपको इजी रहेगा इस तरह से सिलना, पहले आप ऊपर की तरफ सिल लें, फिर नीचे से, फिर दोनों साइड से, तो क्या है बिल्कुल बराबर आएगा। अगर चाहे तो आप इकट्ठे एक साइड से शुरू करते हुए पूरा इसको फिनिश कर सकते हैं। तो पहले मैं आपको इजी तरीका बताती हूँ इस तरह से। ये एक साइड सिल गया है, अब ये नीचे की तरफ सिल लेते हैं हम, उसके बाद दोनों साइड सिलेंगे। तो ये देखिए ये, ये साइड भी हम सिल लेते हैं इसका। अब ये एक साइड सिल गया है। अब दूसरा जो साइड पीस उसको ये देखिए इस तरह से, चाहे तो ये मैं आपको दूसरा तरीका बताती हूँ सिलने का। ये बैग की सिलाई बिल्कुल कंप्लीट हो गई है। अब इस बैग को मैं आपको सीधा करके दिखाती हूँ कि कितना खूबसूरत सा ये बैग बना है। आप इस बैग को ज़रूर ट्राई करना, आपको ज़रूर पसंद आएगा। उम्मीद करती हूँ आपको मेरा ये वीडियो और मेरा ये बैग पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, कमेंट करें। अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। मेरा ये वीडियो देखने के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.